Hello everyone, welcome online study IQ GK. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं राष्ट्रीय ध्वज से जुड़े महत्वपूर्ण 25 प्रश्न। दोस्तों सारे प्रश्न सिलेक्टेड और इम्पोर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का क्या नाम है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तिरंगा। दोस्तों तिरंगा हमारे देश का राष्ट्रीय ध्वज है। दोस्तों तिरंगा भारत की शान है, तभी तो भारत इतना महान है। चलिए दोस्तों देखते हैं अगला प्रश्न। दोस्तों अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज का जो डिज़ाइन है वो किसने तैयार किया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B, Pingali Venkayya. दोस्तों पिंगली वेंकैया जी ने हमारे राष्ट्रीय ध्वज का जो डिज़ाइन है वो तैयार किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का जो अनुपात है वो कितना है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तीन अनुपात दो। दोस्तों भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई का और चौड़ाई का अनुपात कितना है? तीन अनुपात दो। दोस्तों ये है लंबाई, लंबाई कितनी है? तीन, और इसकी जो चौड़ाई है वो कितनी है? दो, यानी तीन अनुपात दो इसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात है। अगर दोस्तों आपके एग्जाम में पूछा जाए कि चौड़ाई और लंबाई का अनुपात कितना है तो आपको बताना है दो अनुपात तीन। कितना है दोस्तों? दो अनुपात तीन। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के राष्ट्रीय ध्वज पर बने चक्र को क्या कहते हैं? यह है हमारा राष्ट्रीय ध्वज और इसके बीच में ये चक्र बना है, इसको क्या कहते हैं दोस्तों? इसको कहते हैं अशोक चक्र। और दोस्तों अशोक चक्र धर्म चक्र का प्रतीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के राष्ट्रीय ध्वज पर बने चक्र में कितनी तीलियां होती है? ये है अशोक चक्र और इस चक्र में जो कितनी तीलियां होती है? तो दोस्तों इसमें 24 तीलियां होती है। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज पर बने चक्र का जो रंग है वो कैसा है? दोस्तों भारत का जो ये ध्वज है इसके बीच में ये चक्र बना है, इसका रंग कैसा है? तो दोस्तों इसका रंग है गहरा नीला रंग। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के राष्ट्रीय ध्वज पर बने चक्र को कहाँ से लिया गया? जो ये चक्र है ये कहाँ से लिया गया? तो दोस्तों ये लिया गया सारनाथ के अशोक स्तंभ से। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के तिरंगे झंडे में चरखे की जगह चक्र है वो कब अस्तित्व में आया? दोस्तों पहले भारत के जो तिरंगा झंडा था इसमें चरखा था, चरखा की जगह जो चक्र है ये कब अस्तित्व में आया? तो दोस्तों ये अस्तित्व में आया था 22 जुलाई 1947 को। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के राष्ट्रीय ध्वज में कितने रंग की पट्टियाँ होती है? तो दोस्तों भारत के राष्ट्रीय ध्वज में तीन रंग की पट्टियाँ होती है। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज में तीन रंग की पट्टियाँ कौन सी है? तो दोस्तों सबसे ऊपर है केसरिया रंग की पट्टी, बीच में है सफ़ेद रंग की पट्टी और सबसे नीचे है हरा रंग की पट्टी। अगला प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रीय ध्वज के शीर्ष में केसरिया रंग क्या दर्शाता है? तो दोस्तों सबसे ऊपर केसरिया रंग है, ये क्या दर्शाता है? तो दोस्तों ये दर्शाता है साहस और बलिदान को। बीच में है सफ़ेद रंग, सफ़ेद रंग दर्शाता है शांति और सत्य को।
और सबसे नीचे है हरा रंग, ये दर्शाता है विकास को। अगला प्रश्न है दोस्तों, संविधान सभा की झंडा समिति के जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? तो दोस्तों संविधान सभा की जो झंडा समिति थी इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा को संविधान सभा द्वारा कब अपनाया गया? तो दोस्तों तिरंगा को संविधान सभा द्वारा कब अपनाया गया था? तो दोस्तों इसको अपनाया गया था 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। अगला प्रश्न है दोस्तों, हर वर्ष राष्ट्रीय झंडा दिवस है वो कब मनाया जाता है? तो दोस्तों प्रतिवर्ष राष्ट्रीय झंडा दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों ये मनाया जाता है 22 जुलाई को। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वतंत्रता दिवस पर लाल किले पर सबसे ज़्यादा बार झंडा फहराने का जो रिकॉर्ड है वो किसके नाम है? तो दोस्तों सबसे ज़्यादा बार झंडा फहराने का जो रिकॉर्ड है वो है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के पास। इन्होंने सत्रह बार झंडा फहराने का जो रिकॉर्ड है वो बनाया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, गणतंत्र दिवस यानी 26 जनवरी पर भारत का ध्वजारोहण कौन करते हैं? तो दोस्तों 26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस पर भारत का जो ध्वजारोहण है ये करते हैं राष्ट्रपति जी। और राज्यों में कौन करते हैं दोस्तों गणतंत्र दिवस पर? राज्यपाल करते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वतंत्रता दिवस यानी 15 अगस्त पर भारत का जो ध्वजारोहण है वो कौन करते हैं? तो 15 अगस्त पर जो ध्वजारोहण है ये करते हैं प्रधानमंत्री जी। दोस्तों प्रधानमंत्री जी 15 अगस्त को ध्वजारोहण करते हैं और राज्यों में करते हैं, देश के अंदर तो करते हैं प्रधानमंत्री जी और राज्यों में करते हैं मुख्यमंत्री जी। अगला प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रीय ध्वज को आम लोगों को फहराने की जो अनुमति है वो कब प्रदान की गई थी? दोस्तों राष्ट्रीय ध्वज को आम लोगों को फहराने की जो अनुमति है ये दी गई थी 26 जनवरी 2002 को। अगला प्रश्न है, भारतीय ध्वज संहिता 2002 क्या है? तो दोस्तों ये है कार्यकारी निर्देशों का एक संकलन है। चलिए दोस्तों अब हम देखते हैं भारतीय ध्वज संहिता 2002 क्या है। इस संहिता में भारतीय ध्वज को फहराने व प्रयोग करने के बारे में निर्देश दिए गए हैं। इस संहिता को 26 जनवरी 2002 को लागू किया गया। इस संहिता में भारत के नागरिक को किसी भी दिन अपने घरों, कार्यालयों और कारखानों पर भारतीय ध्वज फहराने का जो अधिकार है वो दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये कथन किसका है? एक ध्वज न सिर्फ हमारी स्वतंत्रता बल्कि सभी लोगों की स्वतंत्रता का प्रतीक है। तो दोस्तों ये कथन है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सा कार्य करना अपराध की श्रेणी में आता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। दोस्तों झंडे पर कुछ लिखना या फिर बनाना, प्लास्टिक का झंडा फहराना, झंडे का प्रयोग किसी प्रकार की यूनिफॉर्म के रूप में करना, ये सभी कार्य अपराध की श्रेणी में आता है। अगला प्रश्न है, निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय ध्वज फहराने का जो अधिकार है वो संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो दोस्तों ये अनुच्छेद उन्नीस एक में वर्णित है कि निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत का झंडा गीत विजय विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा, ये किसने लिखा था? तो दोस्तों ये लिखा था श्यामलाल श्यामलाल गुप्त पार्षद ने लिखा था। किसने लिखा था दोस्तों? श्यामलाल गुप्त पार्षद ने लिखा था। विजय विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा, ये है हमारा भारत का झंडा गीत। चलिए दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं। दोस्तों अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रगान जनगण मन ये किसने लिखा है? तो दोस्तों ये लिखा है रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत का राष्ट्रगीत वंदे मातरम ये किसने लिखा है? तो दोस्तों ये लिखा है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, एक प्रश्न दोस्तों आपके लिए है जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। प्रश्न है, राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना है? आपके पास चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से एक आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।